नमस्कार, मैं यश राज तिवारी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं, आज बुधवार का दिन है और आज मैं आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूं the astrology show के एपिसोड नंबर 84 को लेकर। The astrology show में मैं आप सभी दर्शकों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों के जवाब देता हूं। वो प्रश्न ज्योतिष से संबंधित हो सकते हैं, आपकी जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशन से संबंधित हो सकते हैं, किसी भी तरह का ज्योतिषीय उपाय या कोई भी प्रश्न जो कि आपके मन में ज्योतिष की फील्ड से संबंधित, हमारी इस ऑकल्ट साइंस की फील्ड से संबंधित उत्पन्न होता है, उन प्रश्नों के जवाब आप मुझसे इस कार्यक्रम के माध्यम से पा सकते हैं। क्या करना होगा आपको अपने प्रश्नों को पूछने के लिए, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर के आप अपने नाम के साथ में अपने स्पेसिफिक प्रश्न को दे दीजिए। फिर जैसे ही the astrology show के आने वाले एपिसोड्स आते हैं, उन एपिसोड्स में मैं आप सभी दर्शकों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों के जवाब को लेकर के उपस्थित हो जाऊंगा। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है, आपके ज्ञान में अभिवृद्धि होती है, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप सभी दर्शक बने। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपका आने वाला मंथ कैसा है, आपका ये पूरा वर्ष कैसा है, साथ ही साथ विभिन्न ग्रहों का गोचर परिवर्तन प्रभाव आपके लग्न एवं आपकी राशि के आधार पर क्या फल लेकर के आ रहा है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो शुरुआत में दो प्लेलिस्ट दिए हुए हैं उन्हें जाकर के अवश्य ही चेक कर लीजिएगा। साथ ही साथ क्या उपाय आपको करने चाहिए जिससे आप अपनी लाइफ को और बेहतर बना सकें, इन विषय में भी चर्चा उन वीडियोज में किया जा चुका है, तो जाकर के अवश्य ही देख लीजिएगा। हाल ही में जो न्यूज़ चैनल के द्वारा मेरा इंटरव्यू हुआ है astrology के विषय में, या आप उसको एस्ट्रोलॉजिकल पॉडकास्ट बोल सकते हैं, यदि आप वो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है उस लिंक पर क्लिक करते ही आप उस पॉडकास्ट को देख सकते हैं। साथ ही साथ मैं कोशिश करूंगा कि उस लिंक को आई कार्ड पर भी आपके सामने दे दूं। यदि आपको ज्योतिष से संबंधित चीज़ों को जानने में दिलचस्पी होती है, ज्योतिष के विषय में आप कई जानकारियों को जानना चाहते हैं, ज्योतिष को लेकर के क्या मिथ्स हैं, इन विषय में आप जानना चाहते हैं, तो उस पॉडकास्ट को अवश्य ही देख लीजिएगा। आपके कई प्रश्नों के जवाब आपको उस पॉडकास्ट के माध्यम से मिल जाएंगे। अब हम बिना विलंब के अपने आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और आज के इस कार्यक्रम का जो पहला प्रश्न है ये निपुण शर्मा जी का है। इन्होंने पूछा है कि गुरुदेव, यदि मेष लग्न के सेकंड हाउस में नीच का केतु प्लेस्ड हो तो क्या कैटसाई लहसुनिया रत्न पहना जा सकता है? यदि हाँ तो इसे अभिमंत्रित करके पहनना जरूरी है। क्या केतु सेकंड हाउस में मनी सेव नहीं होने देता? इसकी बेस्ट रेमेडी क्या है? देखिए, मेष लगन की कुंडली के द्वितीय भाव में यदि केतु बैठे हुए हैं जाकर के, तो वृषभ राशि में केतु नीच के होंगे बिल्कुल, तो आपको कैटसाई या लहसुनिया रत्न पहनना है। तो सबसे पहले तो देखिए, केतु नीच राशि में बैठे हुए हैं और केतु एक छाया ग्रह है, तो आपको ये देखना होगा कि केतु किसकी राशि में नीच के हुए हैं, शुक्र की राशि में, तो शुक्र की क्या पोजीशन है। साथ ही साथ navmansh kundli में आपके केतु और आपके शुक्र की क्या स्थिति है, साथ ही साथ वृषभ राशि में यदि केतु नीच के हुए हैं तो कृतिका में हुए हैं, रोहिणी में हुए हैं या मृगशिरा में हुए हैं। अब जिस भी नक्षत्र में हुए हैं, इन नक्षत्रों के स्वामी की स्थिति जन्मांक और नवमांश में देखनी है, तब हम डिसाइड करेंगे कि आपको केतु का रत्न लहसुनिया या कैटसाई सूट करेगा या नहीं करेगा। तो इससे तो मैं आपको नहीं ही बता पाऊंगा, क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा कि शुक्र, सबसे पहले तो केतु की नवमांश में स्थिति, दूसरी चीज शुक्र की जन्मांक और नवमांश में स्थिति, बाकी फिर ये कृतिका के स्वामी सूर्य, रोहिणी के स्वामी चंद्रमा और मृगशिरा के स्वामी मंगल, इनकी जन्मांक और नवमांश में स्थिति, इन सभी को देखने के बाद में केतु पर किन ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है, इनको देखने के बाद में मैं आपको केतु का रत्न सजेस्ट कर सकता हूं, उसके पहले नहीं किया जा सकता है। दूसरा आपने पूछा यदि हाँ तो इसे अभिमंत्रित करके पहनना जरूरी है। देखिए कोई भी रत्न हो, एक ज्वेलर की शॉप में बहुत से रत्न रखे हुए रहते हैं। कई जो सामान्य दर्जे के ज्वेलर्स होते हैं वो कुछ जेमस्टोन्स को जो कि कॉस्टली होते हैं अपने साथ में लेकर के अपनी शॉप और अपने घर आया जाया करते हैं, तो उनके पास में ही वो जेमस्टोन्स होते हैं, बट उनका इम्पैक्ट उन पर बहुत ज़्यादा नहीं पड़ता है। रीज़न क्योंकि उस रत्न को अभिमंत्रित नहीं किया गया है। जब भी आप किसी रत्न को धारण करते हैं तो उसको अभिमंत्रित करना अत्यंत आवश्यक है यदि आप उस रत्न के संपूर्ण प्रभावों को लेना चाहते हैं। तो उस ग्रह से संबंधित रत्न को धारण करने के लिए एक स्पेसिफिक मुहूर्त होता है, एक स्पेसिफिक डे होता है, एक स्पेसिफिक समय होता है और एक स्पेसिफिक मंत्र होता है। जब इन चारों का कॉम्बिनेशन बनता है तभी जाकर के आपको उस रत्न का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन या मैक्सिमम लाभ देखने में मिलता है। तो आपको कोई भी रत्न हो धारण करना है ज्योतिषी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको उसको अभिमंत्रित करके ही धारण करना चाहिए, तभी आपको उसका श्रेष्ठ लाभ देखने में मिलेगा, नहीं तो आपको उसका श्रेष्ठ लाभ देखने में नहीं मिलेगा। जिस तरह से मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होती है उसी तरह से रत्न को भी अभिमंत्रित करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि उसको बनाने के लिए कई बार ठोका पीटा गया है, पॉलिश इत्यादि की गई है, आपकी रिंग में लगाने के लिए उस पर कई बार चोटें पहुंचाई गई हैं, तो उसको प्रॉपरली अभिमंत्रित करना अत्यंत आवश्यक है, नहीं तो उसका संपूर्ण लाभ आपको देखने में नहीं मिल सकेगा। तो तीसरा भी प्रश्न आपका यहाँ पर देखने में समझ में आ रहा है कि क्या केतु सेकंड हाउस में मनी सेव नहीं होने देता। देखिए केतु द्वितीय भाव में ऐसा नहीं है कि मनी सेव नहीं होने देता। अष्टम का राहु कई बार आपके भ्रम में बहुत ज्यादा खर्च करा देता है। अष्टम भावस्थ राहु कई बार आपको लॉटरी जुआ सट्टे में आपके धन को व्यय करा देता है, और राहु की दृष्टि द्वितीय भाव पर है और शुक्र के घर पर है, और शुक्र की स्थिति यदि खराब हो तो अपने भोग को अधिकाधिक मात्रा में भोगने के लिए आपको आपके धन का व्यय करा देता है। अब चंद्रमा का भी संबंध यदि होगा तो शराब की आपको इतनी ज्यादा लत लग जाएगी कि आपका धन पूरा उसी में जाएगा, तो अब शराब में धन जाएगा तो संचित कहाँ से होगा। तो इस तरह से देखना होता है कि किस तरह की स्थिति है। हाँ, अष्टम का राहु कई बार आपके धन को गलत जगह पर व्यय अवश्य ही करा देता है, जिसमें आपकी सेविंग्स के पार्ट में कमी आती है तो धन फिर आपका संचित नहीं हो पाता है।
इसकी बेस्ट रेमेडी क्या है, धन संचित कैसे किया जाए, इसके लिए तो कुंडली देखनी होगी। अगर सामान्य आप उपाय जानना चाहते हैं, अपने गुरु को बल दीजिए। गुरु को बलि करने से आपको, क्योंकि गुरु धन के कारक हैं, तो उससे आपको थोड़ी सी बुद्धि भी आएगी और धन भी आएगा। तो गुरु को बल देने के लिए आप ब्राह्मणों का आशीर्वाद ले सकते हैं, मंदिर में जाकर के दर्शन करिए, पूजा पाठ करिए, किसी संत की समाधि में जाकर के हलवे का प्रसाद बांटिए, तो इससे भी आपके गुरु बलि हो जाएंगे। ये उपाय आप कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न जो है ये समृद्धि जी का है। इन्होंने पूछा है, क्या एकादशेश की दशा सदैव शुभ होती है? एकादशेश की दशा भी आप ही आपके नाम की ही तरह होती है। एकादश भाव लाभ का होता है और जब लाभ होता है तभी जीवन में समृद्धि आती है, तो वही आपका नाम है। एकादशेश की दशा सदैव शुभ होती है क्या, ये आपका प्रश्न है। तो देखिए, एकादशेश की दशा मिली जुली होती है, क्योंकि एकादश स्थान का जो स्वामी होता है वो आपके लग्नेश का शत्रु होता है, यानी कि एकादशेश हमेशा अकारक प्लैनेट होते हैं। यदि आप लाभ के पॉइंट ऑफ व्यू से, इनकम के पॉइंट ऑफ व्यू से, धन आगमन के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहे हो, तो एकादशेश की दशा जो होती है वो शुभ प्रभाव देती है। 1990 के पहले यदि देखा जाए, जब तक ग्लोबलाइजेशन नहीं आया था, तब हम इस देश में, हमारे इस देश में कहीं ना कहीं केवल और केवल धन के पॉइंट ऑफ व्यू से कुंडली को देखा जाता था। आज के समय में लेकिन धन से लोग अप्रॉक्स लोग तो संपन्न हो ही चुके हैं। लोग लग्जरीज के विषय में, डिजायर्स के विषय में, इच्छाओं की पूर्ति के विषय में ज्यादा पूछते हैं। तो ग्यारहवें भाव से इच्छा पूर्ति का विचार भी किया जाता है, आपके नेटवर्क का विचार किया जाता है। तो आपकी इच्छा की पूर्ति एकादशेश की दशा में संभव है, तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव हो गया, शुभ हो गया। आपका नेटवर्क इस समय पर बढ़ सकता है। यदि आप सोशल नेटवर्किंग की फील्ड से बिलोंग करते हो, आपका कोई ऐसा काम है कि जो नेटवर्किंग में होता है, लोगों को जोड़ करके होता है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर यदि आप हो, कंटेंट क्रिएशन की फील्ड में यदि आप हो, तो एकादशेश की दशा आपके लिए कहीं ज़्यादा लाभ को लेकर के आती है। परंतु यदि हम इसके अशुभ प्रभाव की बात करते हैं तो कई बार, क्योंकि ये भाव छठे से छठा है, आपको हेल्थ इश्यूज दे सकता है अपने से संबंधित। उस ग्रह की प्लेसमेंट को हमेशा देखना होता है कि एकादशेश किस स्थान में बैठे हुए हैं। तीसरी चीज, एकादशेश की दशा में कई बार इतनी ज्यादा व्यस्तता हो जाती है कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रख पाते हो या आप अपने करीबी जनों से बहुत हद तक दूर हो जाते हो। चौथे का आठवां घर है ना, तो आप अपने घर से बहुत ज्यादा दूर हो जाते हो, या आप इतना व्यस्त हो जाते हो धन कमाने के चक्कर में कि आप अपने घर परिवार को समय नहीं दे पाते हो, फलतः आपके इंटरनल पीस में कमी आती है। तो कुछ हद तक अगर आप भौतिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो एकादशेश की दशा सदैव शुभ होती है, लेकिन अगर स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, इमोशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, तो एकादशेश की दशा में कुछ हद तक बुरे परिणाम भी देखने में व्यक्ति को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न जो है नवीन जी का है। इन्होंने पूछा है, किस केस में राहु की दशा पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं करती? ये लगभग 10 से 15% केसेस में ही होता है, बहुत रेयर होता है।
कि यदि राहु जिस राशि में बैठे हैं उस राशि का अधिपति बहुत मजबूत हो, जन्म कुंडली में बुध की स्थिति बहुत मजबूत हो, जन्म कुंडली में गुरु का संबंध लग्न या चंद्रमा से बनता हो और navmansh kundli में राहु की स्थिति अच्छी हो, बुध और गुरु की स्थिति नवमांश में अच्छी हो, साथ ही साथ राहु अधिष्ठित राशि का स्वामी कोई शुभ प्लैनेट हो, तब इस केस में राहु की महादशा बहुत ज्यादा पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं करती। बुध का अत्यधिक जन्म कुंडली में बलवान होना भी राहु की महादशा को बहुत ज्यादा बुरा नहीं बनाता है और इस केस में देखने में आता है कि जातक की पढ़ाई ठीक ठाक तरह से कंप्लीट हो जाती है। लग्न का अत्यंत मजबूत होना भी राहु की महादशा में व्यक्ति की पढ़ाई को बाधित होने से बचा लेता है। तो इस तरह से बाकी 85% केस में राहु पढ़ाई डिस्टर्ब करते हैं क्योंकि भ्रम के कारक हैं। तो जो चीज़ें मैंने बताई हैं, अगर वो चीज़ें कुंडली में मजबूत होती हैं तो भ्रम को वो चीज़ें कम कर देती हैं, इसलिए फिर राहु की महादशा डिस्टर्ब नहीं करती। लेकिन अगर ये चीज़ें नहीं हैं जो मैंने अभी एक्सप्लेन करी, तो फिर राहु की महादशा पढ़ाई को बाधित अवश्य ही कर देती। तो प्रिय दर्शकों, इतने ही प्रश्नों को the astrology show के एपिसोड नंबर 84 के लिए सिलेक्ट किया गया था और इतने ही प्रश्नों के जवाब को लेकर के आज मैं आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ था। आशा करता हूं कि जितने भी लोगों के प्रश्नों के जवाब मैंने इस कार्यक्रम के माध्यम से दिए वो सभी लोग संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपके ज्ञान में वृद्धि होती है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों के ज्ञान में अभिवृद्धि हो और उसका माध्यम आप सभी दर्शक बने। यदि आप भी अपने प्रश्न को इस कार्यक्रम में सम्मिलित कराना चाहते हैं तो आप अपने नाम के साथ में अपने एक स्पेसिफिक प्रश्न को इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दीजिए। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।